हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल codin india में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ कि एक मेरे पास string है, तो मैंने उसका फाइंड करना है कि उसका लास्ट वर्ड क्या है। तो उसके लिए मैं फंक्शन बनाऊंगा और इनबिल्ट फंक्शन के साथ भी हम करके देखेंगे। तो इसको दो मेथड से करके देखेंगे। तो एक मेथड होगा इनबिल्ट फंक्शन के साथ और जो दूसरा मेथड होगा वो होगा कि जो वर्षों से चलती आ रही है, हम एक लिस्ट बनाएंगे, फिर उसको रिवर्स से लूप करेंगे, फिर उसके वर्ड को कंकैटिनेट करेंगे एंड देन फिर हम जो भी हमारा आउटपुट आएगा वो होगा क्या, वो होगा उल्टी string. दैट मीन्स ये चैनल होगा तो ये उल्टा होगा, तो उसको फिर से सीधा करेंगे तो हमारा आउटपुट आएगा। तो ये होंगे हमारे पास दो मेथड, तो दोनों हम करके देखेंगे। तो सबसे पहले हम करके देखते हैं अपना इनबिल्ट फंक्शन के साथ कैसे करना है। तो चलिए चलते हैं और यहाँ पर एक मैं बनाता हूँ वेरिएबल, तो मेरा जो भी अभी रिजल्ट आएगा वो इसमें आएगा, इसमें स्टोर होगा। तो अभी जो वेरिएबल मैंने बनाया है तो उसके अंदर मैं एक प्रोग्राम, वो प्रोग्राम बनाता हूँ, वो प्रोग्राम होगा वर्ड डॉट स्प्लिट। अब इससे क्या होगा, जहां पर इसको स्पेस मिलेगा, क्योंकि हमने इसमें कुछ आर्गुमेंट पास नहीं किया है स्प्लिट में, तो जहां पर उसको स्पेस मिलेगा उसने ब्रेक कर देना है, उसको ब्रेक कर देगा और उसको एरे की तरह प्रिंट कर देगा। अगर मैं यहाँ पर प्रिंट ए करूं और इसको कंट्रोल ऑल्ट एन से रन करूं तो देखना दोस्तों क्या होगा, इसने एरे में प्रिंट किया है code in India is best program, यानी स्प्लिट करके, स्प्लिट करके स्पेस से इसको डिवाइड किया है। तो अब हमारा फाइंड आउट करना बहुत ही इजी हो चुका है। अगर मैं इसको यहाँ से कमेंट करता हूँ और यहाँ पर आता हूँ और लिखता हूँ कि प्रिंट कर दो, क्या करना है, प्रिंट ए, और यहाँ पे स्लाइसिंग कर देनी है स्टार्टिंग से लेके, स्टार्टिंग से लेके एंडिंग तक, और रिवर्स हो माइनस वन। ठीक है दोस्तों, तो अब हम प्रिंट करके देखते हैं। तो प्रिंट करके देखते हैं क्या आता है हमारा आउटपुट। तो हमारा आउटपुट होगा, ये रिवर्स हो गया है, तो हमारा चैनल जो है वो रिवर्स है, वो हो चुका है ये है। ठीक है दोस्तों, तो अब ये था उसको स्लाइसिंग कर, स्लाइसिंग करना। ठीक है, अब मैं ऐसे अगर इसको यहाँ से स्लाइसिंग हटा दूँ, सिर्फ माइनस वन दे दूँ तो क्या होगा, तो ये देगा मेरे को आउटपुट। तो ये आउटपुट क्या देगा मैं अभी बताता हूँ आपको। तो ये आउटपुट आएगा इसका चैनल। तो देखिए दोस्तों हमारा लास्ट आ चुका है। अगर मैं इसमें कुछ भी ऐड कर दूं और फिर से इसको कंट्रोल ऑल्ट एन से मैं रन करूं तो देखना दोस्तों ये भी क्या देगा, ये आंसर देगा जो लास्ट वर्ड है। हम ऐड करते नहीं, कोई मतलब नहीं है, ये लास्ट वर्ड ही चूज करके हमको देगा। तो दोस्तों ये था सबसे सिंपल मेथड। अब हम दूसरा मेथड देखते हैं, तो चलिए दूसरे मेथड की तरफ। तो पहले ही इस मेथड को हम करते हैं कमेंट, एंड अब हम यहाँ पर आके बनाते हैं एक फंक्शन, उसका नाम होगा लास्ट वर्ड। तो होगा वो लास्ट वर्ड, ठीक है दोस्तों। तो अब इसके अंदर मैं पास क्या करूँगा, इसके अंदर एक वेरिएबल पास करूँगा ताकि इसको रिटर्न करके हम वैल्यू पास फाइंड आउट कर सकें। तो इसको अभी हम थोड़ा स्मॉल कर लेते हैं। तो लास्ट वर्ड आया है। अब इसके बाद मैं क्या करूँगा, इससे एक मैं सबसे पहले एक वर्ड लूँगा, एम्प्टी string लूँगा। अब ये क्यों लूँगा ये मैं आपको करके बताता हूँ, क्योंकि जो वर्ड हम लूप चलाएंगे तो उसके वर्ड को स्टोर भी करवाना है, तो वो हम इसमें करवाएंगे। तो लास्ट वर्ड तक हमने लिया। अब इसका हम लेंथ फाइंड कर, फाइंड आउट करते हैं। हमने किया लेंथ फाइंड आउट, तो लेंथ ऑफ किसका हम लेंथ आउट फाइंड करेंगे, इस वर्ड का नहीं करेंगे, इसका नहीं करेंगे, हम इसका करेंगे जो string हमारे पास आ रही है, जो string आ रही है हम उसका लेंथ फाइंड आउट करेंगे। तो हमारे पास लेंथ आ जाएगी। तो अब हम यहाँ से फॉर लूप चलाएंगे, for I in range, range length minus one, length minus one की लास्ट लेंथ तक, कहाँ से, ज़ीरो से, और स्टार्ट कहाँ हो, माइनस वन, दैट मीन्स पीछे से स्टार्ट हो। तो अब ये पीछे से स्टार्ट हो चुका है। आई होप यहाँ तक तो आपको समझ आ चुका होगा। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम करेंगे कि लूप चलाएंगे। लूप क्यों चलाएंगे, मान लो जो मेरे पास ये रिजल्ट आया है ये माइनस वन तक चल, माइनस वन से पीछे तक जा रहा है ना, तो ये पीछे तक जा रहा है। अगर मैं यहाँ पर प्रिंट आई कर दूं और कंट्रोल ऑल्ट एन से रन करूं तो देखना अभी आपको पता चल जाएगा ये क्या हमारे पास आउटपुट आ रहा है। तो ये आउटपुट कुछ भी नहीं आ रहा, क्यों? अच्छा, तो ये आउटपुट अभी नहीं आ रहा क्योंकि हमने यहाँ पर पास ही नहीं किया है ना, तो ये हमने पास ही नहीं किया है। लास्ट वर्ड क्या पास करना है, हमने करना है string. तो लास्ट वर्ड हमने string फाइंड आउट पास करना है और इसको हम कर लेते और फिर कंट्रोल ऑल्ट एन से रन करते हैं तो देखते हैं क्या आता है हमारे पास आउटपुट। तो हमारे पास देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो लेंथ आ रहा है ना वो क्या हो रहा है, वो रिवर्स में जा रहा है। तो इसीलिए तो इसीलिए हमने यहाँ पर ये देखा। अब, अब क्या करना है, अब करना है हमको सबसे पहले तो इसको हमने <laughs> कट करना है यहाँ से। अब उसके बाद अब हम क्या करेंगे, अब इसके अंदर चेक करेंगे कि जहाँ पर स्पेस उसको मिलेगा, जहाँ पर उसको स्पेस मिलेगा वो क्या कर दे, वहाँ पर ब्रेक कर जाए। तो अब हम क्या करेंगे, इफ हमारे पास, हमने ऊपर क्या पास किया है एस, और S of I equals to equals to space है, तो क्या कर दो, रिटर्न कर दो हमारे पास जो हमारे वर्ड की वैल्यू है उसको रिटर्न कर दो। तो उसको कैस, किस फॉर्म में रिटर्न करना है, उसको करना है minus one, that means reverse order में। हमने यहाँ पर रिवर्स किया और यहाँ पर रिवर्स किया, फिर डेट मीन्स वो सीधा हो गया। तो उसको रिवर्स ऑर्डर में फाइंड वो कर दो, रिटर्न कर दो। एल्स, एल्स क्या करना है, जो वर्ड है ना उसको करना है word equals to word plus S of I. That means हमारे पास पहली जो वैल्यू आएगी उसको यहाँ पर स्टोर करवाना है। तो सबसे पहले यहाँ पर ए आएगा, तो ए प्लस एस, तो यहाँ पर स्टोर होएगा, फिर वो यहाँ पर उसको रिटर्न कर देगा, ऐसे हो जाएगा। फिर यहाँ पर, अ, एस जे, वहाँ पर फिर एस जे फोर जाकर रिटर्न होगा, एंड सो ऑन। दोस्तों ऐसे ही जब तक उसको स्पेस नहीं मिलता वो रिटर्न करता रहेगा हमको वैल्यू। एंड दोस्तों तो चलिए अब हम इसको रन करके देखते हैं क्या हमारा आउटपुट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो दोस्तों अब हम क्या, अच्छा तो दोस्तों यहाँ पर आके हम प्रिंट कर लेते हैं। इसको हमने प्रिंट ही नहीं किया ना, हमने ऊपर कहीं प्रिंट दिया है, तो इसलिए कंट्रोल ऑल्ट एन से हमने रन किया। एंड अब देखना प्रिंट इज नॉट डिफाइंड, तो ये प्रिंट की वैल्यू हमने स्पेलिंग गलत ली है, कंट्रोल ऑल्ट एन से अब रन करते हैं। तो दोस्तों अब जाके हमारा आउटपुट बिल्कुल सही आएगा। तो लास्ट वर्ड देखिए डी जे एस ए। दोस्तों आई होप आपको ये वीडियो समझ आया होगा। ऐसे ही मजेदार वीडियो के लिए प्लीज़ बने रहिए हमारे चैनल codin india पे।